तो ये है जी प्यारा सा खूबसूरा सा लंबे लंबे चाबलो वाला सौट सौट कोफतों वाला कोफता पलाओ और अगर आप भी इस तरह का कोफता पलाओ खाना चाते हैं तो आप हमारी इस रेसेपी को फॉलो जरूर कर लीजेगा चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में लगे बेल आइकन को लाजमी प्रस कर लीजिएगा क्योंकि इस जैसी बहुत सारी अच्छी अच्छी और खूबसुरत रेसिपीज हमारे चैनल पर आने वाले वक्त में हम जुरूर अप्लोड करेंगे तो चलिए 20 सेकिंड का एक छोटा सा चैनल का इंट्रो है वो देख लीजिए मिलते हैं आप से चैनल इंट्रो के बाद अच्छी बड़ी सी कड़ाई ले नहीं है जिसमें आप ने चोटा सा प्लॉ रेडी करना है तो बड़ी सी कड़ाई के अंदर ऑईल या घी शामिल करें वैसे मेरा मश्वर है घी डालके उसके अंदर चावल बनाईएगा बहुत खूसरा जायकात है घी शामिल कर लेते हैं इसके अंदर तीन से चार चमच और उसके बाद रफली कटा हुआ मीडियम साइज का एक छोटा प्याज वो इसके अंदर शामिल कर देंगे प्याज को हमने गोल्डन ब्राउन करना है, fry करना है हमने, बहुत ज्यादा इसका कलर आपने चेंज करने ना वर्रना फ्लॉग का कलर भी चेंज हो जागा और आप कहेंगे के यार, आफिस ने बताया कुछ नहीं अच्छा जैसे ही प्याज हलका सा color change करने लगेगा तो इसके अंदर कुछ साबद मसाले आपने शामिल करने हैं जार से पांच अदद आपने काली मिर शामिल करनी है एक छोटा सा ठुकडा इसके अंदर दारचिनी का शामिल करेंगे चोटी सबस इलाची वो अगर आप चाहें तो शामिल कर सकते हैं उसके बाद तेज पते हैं दो अदद वो इसके अंदर शामिल कर रहे हैं और आदा चमच इसके अंदर हम जीरा शामिल कर रहेंगे ये खड़े मसाले शामिल करने के बाद आपने दुबारा से 1-5 मिनट के लिए इसको प्यास के साथ फ्राइ कर लेने हैं अब इसके अंदर हल्का सा पानी का छिड़काओ करने हैं ताके मसाला आपका जले नहीं इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर एक चमच आपने अद्रक ग्लेसन का पेस्ट वो इसके अंदर डाल देने हैं और उसके बाद अद्रक लेसन के पेस्ट के साथ इसको फ्राई करना है एक से फॉरण बाद इसके अंदर आपने टमाटर का पेस्ट शामिल कर देना है। अब चाहें तो इसके अंदर टमाटर भी डाल सकते हैं हमारे पास फ्रीज की हुए टमाटर पड़े थे तो हमने उसको पीस कर पेस्ट बना लिया है वो इसके अंदर शामिल कर रहे हैं और इसको अच्छे तरीके से हम दुबारा से मिक्स कर लेंगे इसको मिक्स करते हुए पर आप बीफ कोफते भी शामिल कर सकते हैं चिकन कोफता की रेसिपी अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइएगा हम इंशाला चिकन कोफता कैसे बनते हैं उसके रेसिपी जल्दी अपने चैनल पर अप्लोड कर देंगे बाराल चिकन के कोफते इसके अंदर शामिल कर रहे हैं जिनको हमने 50% तक फ्राई कर लिया हुआ था अब इन मसालों के साथ आपने कोफतों को तीन से चार मिनट अच्छी तरह पका लेने हैं थोड़ा सा इसके अंदर पानी शामिल करिएगा तागे मसाले इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो ज जेगा वैसे तीन से चार मिनट के बाद इसके अंदर तकरीबन आदा गलास हम पानी शामिल कर रहे हैं ताके इस पानी के अंदर बॉयल आया और इसके अंदर हम चावल शामिल करें और हमारा कोफता फ्लॉव बनकर रेडी हो जाए इसको कवर कर रहे हैं और दो मिनट से हिला देना है और उसके बाद इसको आपने कवर कर देना है तीन से चार मिनट में इन्शाला ये चिकन कोफता फ्लॉव आपके सामने बिलकुल रेडी हो जाएगा तो जी तीन से चार मिनट बात कोफता पुला हुमारा बिल्कुल रेडी हो चुक है अब इसको हमने सिर्फ तीन से चार मिनट मजीद दम लगाना है क्योंकि दम लगाए बिना बिल्कुल ये खाने के लाइक नहीं होगा हलका हलका इसके अंदर पानी अभी भी आप देख रहे हैं तो ये पानी इन्शाला जैसे हम दम लगाएंगे तीन से चार मिनट में तो ये खुश्क हो जाएगा अच्छा वही मैं बताता चलूँ अगर बरतन नीचे से बहुत ज़्यादा बरीग है ना तो नीचे एक तवा रख लीजेगा और उसको पहले हाई फ्लेम पर गरम कर लीजेगा एक आत मिनट जैसे ही तवा गरम हो जाए तो फ्लेम को आपने बिल्कुल लो कर देना है और तीन से चार मिनट इसको दम लगा देना है और उसके बाद इसकी flame को आपने बिल्कुल off कर देना है मजीद आपने 5-6 मिनट वेट करना है फिर आपने दम को कोलने है और उसके बाद serve करने है हम इंशाला आपको serving दिखाते हैं हमारी serving को देखते देखते हैं चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा साथ में लगे bell icon को भी लाजमी प्रेस कर दीजेगा क्योंकि इस जैसी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज हम अपने चैनल पर आने वाले वक्त में अपलोड करने वाले हैं हाफिज राशिद को दीजिए इजाज़त अपना ख्याल लखिएगा अपने सैनल का भी अच्छी आला हाफिज